नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। करण जौहर के popular chat show coffee with Karan के आठवें सीजन की अगली गेस्ट रानी मुखर्जी और काजोल होने वाली हैं। रानी और काजोल दोनों ही करण के डायरेक्शन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है की लीड एक्ट्रेस थी। शो में तीनों ने एक दूसरे से जुड़ी कई मजेदार बातें शेयर की। इस बीच काजोल ये भूल गई कि उनकी ब्लॉकबस्टर फिल्म कभी खुशी कभी गम में रानी मुखर्जी ने कैमियो किया था। करण जौहर ने अपकमिंग एपिसोड का एक प्रोमो वीडियो जारी किया है। इस वीडियो में रानी करण जौहर को एक्सपोज करने की बात कर रही है। ये सुनकर काजोल ने कहा, मुझे ऑलरेडी ये शो पसंद आ रहा है। इसके बाद करण जौहर ने रानी और काजोल को अपनी फिल्म से जुड़ी एक मज़ेदार बात बताई। उन्होंने कहा, मैं महबूब स्टूडियो के अंदर फिल्म कुछ कुछ होता है की शूटिंग कर रहा था। उसी समय मेरे फादर यश जौहर स्टूडियो के बाहर खड़े होकर किसी से कॉल पर बात कर रहे थे। इतने में संजय दत्त वहां पहुंचे और उन्होंने पापा से पूछा, यश जी आप यहाँ क्या कर रहे हो? तो उन्होंने जवाब दिया, मेरे बेटे ने सेट लगाया है, मैं रोड पर आ गया हूँ। ये सुनकर काजोल और रानी हंस पड़े। आगे रानी ने करण से शिकायत करते हुए कहा, तुमने मुझे मारा है, मेरे हाथ से खाना छीना है। करण तुरंत पलटकर जवाब देते हैं कि मैंने तुम्हें नहीं मारा। इस पर काजोल कहती है कि ये एब्यूज़ है, ये एब्यूज़ करना है। फिर आगे करण जौहर ने शो के पॉपुलर सेगमेंट रैपिड फायर की एक झलक दिखाई है। इस रैपिड फायर में रानी और काजोल को एक बजर दिया गया था। करण द्वारा सवाल पूछने जाने पर जो भी पहले बजर दबाएगा उसका जवाब देने का मौका मिलेगा। इसमें करण पूछते हैं कि वो कौन सी काजोल की फिल्म है जिसमें रानी ने स्पेशल अपीयरेंस दिया है। काजोल ने झट से बजर तो दबा दिया, लेकिन उन्हें जवाब नहीं पता था। इस पर नाराज होकर करण ने चिल्लाते हुए कहा, तुम इतनी बेवकूफ़ कैसे हो सकती हो? जवाब कभी खुशी कभी गम है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।